rule number 15 we are here with a subject with a chapter subject verb agreement ठीक है so we are coming to another rule of subject verb agreement that is rule number 15 ठीक है अब थोड़ा तर ध्यान देने वाले कुछ rules हैं जो आपको बहुत ध्यान देके करने हैं अब कुछ nouns की collection आपके पास जब पूरी तरह से होगी तो आपको जड़ा भी दिक्कत दियोगी इसलिए अगर इस subject verb agreement को ठीक से पकड़ना है तो nouns और adjectives और pronouns को detail में पढ़िए uncountable nouns like advice, media, stationary, weather, progress, are singular ठीक है देखिए यह हमेशा singular माने जाते हैं क्या माने जाते हैं? singular माने जाते हैं और यह सब क्या है? uncountable nouns देखिए मैंने यहाँ blue में uncountable nouns के बारे में क्या लेका है? uncountable nouns पहले तो आपको पता है which are not countable लेकिन uncountable nouns में कौन से nouns आते हैं? material noun आते हैं यह आपको याद रखना है, material noun आते हैं और abstract noun आते हैं यह आपको याद रखना है जिससे आपका nouns का uncountable level clear हो जाएगा सिर्फ uncountable से ये मतब नहीं है कि हम जिसे गिन नहीं सकते तो uncountable nouns वो है, advise, media, media मतब आप जानते हैं हमारी जो media है ठीक है, जिसमें हम लोग press या फिर news, written या electronic media हम लोग जानते हैं stationary, pen, pencil, eraser, books, weather, आप जानते हैं, मौसम, progress, प्रगती और साथ-साथ ये सब हम लोग के क्या माने जाते हैं, singular माने जाते हैं, इसलिए ये क्या लेते हैं, हमारे अपने आप, वो क्या ले लेते हैं, singular verb लेकिन ये कौन हैं, हमारे uncountable nouns हैं, अब हो सकता है, ये सब की category, material, abstract में हो, कुछ की material में हो सकती है, कुछ की abstract में हो सकती है, so her advice has not been considered, ठीक है, तो हमने has लगाया, ओके, तो has क्या है, किसको indicate कर रहा है, singular को indicate कर रहा, the media plays a very important role, तो यहाँ पर फिर place किसको indicate कर रहा है, singular को indicate कर रहा है, तो यह एक ऐसा rule है, जिसमें आपको दो-तिन जानकारिया एक साथ मिल रहे हैं, पहले तो uncountable nouns, फिर uncountable nouns क्या होते हैं, material और abstract होते हैं, और साथ-साथ, इनके साथ हम लोग singular verb लगा रहे हैं, okay, now we are coming to rule number 16, ठीक है, some nouns which are plural, ध्यान दीजी, यह बहुत critical rule है, some nouns which are plural, in form, but singular in meaning, very very important, ठीक है, इसको याद रखिए, देखने में क्या है, यह plural है, form में, लेकिन आंतरी ग्रूप से क्या है, इनका meaning क्या निकलता है, singular निकलता है, क्या निकलता है, singular निकलता है, take a singular verb, और लेकिन यह लेंगे क्या, singular verb को लेंगे, जैसे example देखिए, news, है ना plural देखने में, wages, है ना plural, arms, भीक को arms कहते हैं, hydraulics, एक सिस्टम है, जिसमें vacuum काम करता है, vacuum, hydraulics, यह इसका हम लोग, बहुत सारे machinery parts में देखते हैं, comics, आप पढ़ते हूँए, optics, आप center का आजाता, phonetics, phonetics किस की study है, जिसमें हम लोग accent पढ़ते हैं, English में, तो यह सारे part क्या है, देखने में क्या है, सारे के सारे plural नजर आ रहे हैं, आ रहे हैं, लेकिन यह लेते कौन सा वर्भ है, singular verb लेते हैं, इसलिए, this news is a rumor, rumors of war, so this news is a rumor, तो हम यहापर news के साथ क्या लगा रहे हैं, इसलिए, the wages of the labor is rupees 500 per day, तो हम wages को देख रहे हैं, और इसके साथ क्या लगा रहे हैं, इसलिए तो यह था आपका rule number 16, so we are coming to some exceptions, अब कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो plural होती तो हैं, और singular verb तो लेती हैं, लेकिन, words like physics, mathematics, economics, और भी words हैं, statistics है, innings है, आप आगे में देखेंगे words, बहुत सारे words हैं, जिसमें ending किसकी होती है, एस से होती है, लेकिन जरूरी नहीं है, कि वो plural है, are singular, when they refer to, single branch of study, इन सब को हम singular मानेंगे, तभी, जब वो किसी study को बताते हैं, तो यह branch of study है, जब हम branch of study के रूप में इसको देख रहे हैं, तो इसको हम क्या मानेंगे, singular मानेंगे, यह हमारा 16 का exception था, यह आपको ध्यान र 17, ठीक है ना, ओके, so some of the collective nouns, takes a singular verb, ठीक है, when the collection is thought of one whole, then it takes plural, अब यहां पर थोड़ा समझना है, यहां पर क्या लिखा है, collective noun है, कौन सा नावन है, collective noun है, ठीक है, collective noun है, ठीक है, collective noun है, और, collective noun है, और हम लोग इसको क्या मान रहे है, singular verb, तो हम लोग यह ध्यान रखेंगे, when the collection is thought of one whole, अगर हम सारी collection को एक मान लेंगे, example देखिए, आप बहुत ज़ली समझेंगे, जैसे class आप सुने हैं, cabinet सुने हैं, board, army, jury, mob, government, team, यह सब word हम लोग को हमेशा कैसे मिलते हैं, यह सब में बहुत सारे लोग work करते हैं, और यह देखने में देखिए, कोई ऐस नहीं लगा हुआ है, लेकिन जरूरी नहीं है कि यह एक ही इंसान होगा, इसमें बहुत सारे लोग मिलकर भी एक सिस्टम को चला रहे होते हैं, तो इस words के साथ हम लोग को ध्यान रखना है, हम दोनों जीत रहे हैं, ठीक है, अब हम देखते हैं, the India are fighting to win, ठीक है, अब यहाँ पर हर एक India का player है, जो अलग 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 तीमों के साथ खेल रहा है, और जीतने की कोशिश कर रहा है, तो हम लोग एक से अधिक को देख रहे हैं, तो यहाँ पर क्या लगा रहे हैं, और इस से पहले सुरीज, इस इस आप में यू कन लर्न अग्राफ, और इस इस गूंग तो एल्प यहाँ अलोग, तो यहाँ यहाँ, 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 यहाँ